हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। नेक्स्ट जो है हमने stipules का पढ़ना है। अच्छा, जिस डंडी के ज़रिए से पत्ता तने से जुड़ा होता है उसे पिट्यूल कहते हैं। उसके ऊपर बाज़ू का दो आउट ग्रोथ होंगी तो बड लाइक स्ट्रक्चर होंगे जिन्हें हम स्टिप्यूल कहेंगे, ठीक है। और स्टिप्यूल बहुत से एंजियोस्पर्मिक प्लांट में होते हैं। एंजियोस्पर्मिक कौन से होते हैं? जिसके अंदर सीड कवर्ड होता है और जिसमें फ्लावर भी बनता है, फ्रूट भी बनता है, ठीक है। अगर stipules मौजूद होंगे तो उस leaves को स्टिपुलेट कहेंगे, उस leaf को जिसमें स्टिप्यूल होगा। अगर ये नहीं होंगे तो उस leaf को exstipulate कहेंगे। और आ, कुछ स्टिप्यूल जो हैं उस टाइम तक रहते हैं जब तक पत्ते रहते हैं। इस तरह के स्टिप्यूल को persistant stipules कहेंगे। और कुछ स्टिप्यूल जो है गिर जाते हैं जैसे ही leaf अनफोल्ड होता है, ठीक है। पहले leaf फोल्डेड होता है, जैसे वो अनफोल्ड होगा तो वो स्टिप्यूल गिर जाएंगे, उन्हें हम deciduous stipules कहेंगे। और स्टिप्यूल लाइक स्ट्रक्चर जो कि लीफलेट पे कंपाउंड leaf के होता है, मतलब कि वो स्टिप्यूल होगा नहीं, बस ऐसे ही कंपाउंड leaf पे स्टिप्यूल लाइक स्ट्रक्चर होगा, उसे हम स्टिपाइल कहेंगे, ठीक है। और स्टिप और उसे हम स्टाइपल कहेंगे। और स्टिप्यूल के फिर दर्ज ज़ैल ये एक है। तो इस सारे में हमने क्या देखा कि leaf का जो पिट्यूल है उसके ऊपर पेयर होगा आउट ग्रोथ का, जिसे स्टिप्यूल कहेंगे। जिस leaf के ऊपर स्टिप्यूल है उसे स्टिपुलेट कहेंगे, जिस पे स्टिपुलेट नहीं है वो exstipulate होगा। और जिस पे स्टाइप्यूल तब तक रहेंगे जब तक कि leaf रहता है तो उसे persistant stipules कहेंगे। और जैसे ही leaf अनफोल्ड और स्टाइप्यूल गिर जाए तो उसे deciduous stipules कहेंगे। और जो कंपाउंड leaf होता है, ठीक है, कंपाउंड leaf की जो लीफलेट है उसकी बेसिस पे जो स्टाइप्यूल लाइक स्ट्रक्चर होगा उसे स्टाइपल कहेंगे। उसके बाद stipules की इकसाम है, stipules की scaly stipules पहले हम देख लेते हैं। ये स्मॉल होते हैं, मेम्ब्रेनुअस होते हैं और scaly स्टाइप्यूल होंगे, ठीक है। छोटे होंगे, मेम्ब्रेन होगी इनके ऊपर और ये स्केल लाइक होंगे और ये बड को की प्रोटेक्शन करेंगे। और जैसे ही बड अनफोल्ड होगी तब अनफोल्ड हो गई तो मतलब ये गिर गए, क्योंकि ये बड की प्रोटेक्शन के लिए थे। और ये पीपल में पाए जाते हैं, पीपल का जो प्लांट होता है उसमें ये पाए जाते हैं। scaly स्टाइप्यूल में हमने क्या देखा, स्मॉल मेम्ब्रेनुअस स्केली हैं बड की प्रोटेक्शन के लिए। जैसे ही बड अनफोल्ड हुई ये गिर गया। उसके बाद लीफी स्टाइप्यूल, ये लार्ज ग्रीन होते हैं और leaf लाइक होते हैं। और ये बहुत से पौधों में जैसा कि स्वीट पी, ठीक है, मीठी नाशपाती, उसमें ना ये मतलब खाए भी जाते हैं, एडिबल होते हैं। ये कुछ plant in some plant like जैसा कि एडिबल पी में ये टेंड्रिल में जो है मॉडिफाई बाज़ औक़ात हो जाते हैं, ठीक है। तो इस सारे में हमने क्या देखा, ये लार्ज और ग्रीन होते हैं, leaf लाइक होते हैं और ये टेंड्रिल में कन्वर्ट हो जाते हैं और ये एडिबल होते हैं आ, कुछ स्वीट पी में, मतलब इन्हें खाया जाता है। उसके बाद फ्री फ्री लेटरल स्टाइप्यूल हैं, ये स्मॉल और ग्रीन होंगे और ये पिट्यूल की बेस पर होंगे, ठीक है। स्मॉल हैं, ग्रीन कलर के हैं और ये पिट्यूल की बेस पे होंगे। और इसकी एग्जांपल है कॉटन। फ्री लेटरल स्टाइप्यूल क्या हैं, ये स्मॉल हैं, फ्री लेटरल स्टाइप्यूल स्मॉल है, ग्रीन है, फ्री लेटरल स्टाइप्यूल, और ये इसके अलावा पिट्यूल की बेस पे हैं। स्मॉल, ग्रीन और पिट्यूल की बेस पे है। इसके एग्जांपल में कॉटन आ जाता है। तो फ्री लेटरल स्टिप्यूल क्या है? स्मॉल है, ग्रीन है और फ्रीली मौजूद हैं पिट्यूल की बेस पे, ठीक है। और इसकी एग्जांपल है कॉटन। उसके बाद नेक्स्ट है एडनेट स्टेप्यूल, जो विंग्स लाइक, जिस तरह परिंदे के पर होते हैं, जो विंग लाइक स्टेप्यूल होंगे जो कि जुड़े हुए होते हैं लेटरली पिट्यूल के साथ, उन्हें एडनेट कहेंगे। एडनेट की टर्म जहाँ कहीं भी इस्तेमाल होगी इसका मतलब ये होगा कि वो आपस में जुड़े हुए हैं, और इसकी एग्जांपल है रोज़, ठीक है। तो जो विंग लाइक स्टाइप्यूल होंगे जो कि आपस में फ्यूज्ड होंगे, ठीक है, उन्हें एडेनेट स्टाइप्यूल कहेंगे। इसकी एग्जांपल में रोज़ आ जाता है। और उसके बाद है इंटर पिट्यूलर स्टाइप्यूल। ये स्टिप्यूल जो हैं ये अपोजिट leaves के पिट्यूल के दरमियान होंगे, ठीक है। और इसकी एग्जांपल में कॉफ़ी प्लांट आ जाता है। तो इंटर पिट्यूलर क्या है? ये अपोजिट leaves जो होते हैं उनके पिट्यूल के दरमियान होंगे और लेटरली मौजूद होंगे। इंटरपिट्यूलर अपोजिट लीफ के दरमियान होंगे उनकी लेटरल साइड पे, और इसकी एग्जांपल में कॉफ़ी प्लांट आ जाता है। एक्सिलरी स्टेप्यूल क्या होंगे? इसमें जो स्टेप्यूल होंगे वो जुड़ेंगे और सिंगल स्टेप्यूल बना देंगे, और ये पाया जाता है स्टेम और पिट्यूल के दरमियान, ठीक है। इस केस में जो स्टेप्यूल होंगे वो जुड़ेंगे और सिंगल स्टेप्यूल बना देंगे, और ये स्टेम और पिट्यूल के दरमियान होगा, ठीक है। एक्सिलरी में क्या हुआ? स्टाइप्यूल जुड़े, उन्होंने सिंगल स्टाइप्यूल बना दिया एक्सिलरी स्टाइप्यूल में, और ये स्टेम में पाया, और ये स्टेम और पिट्यूल के दरमियान होगा। उसके बाद है और और क्रिएट स्टाइप्यूल। इस केस में क्या होगा कि जो बड़े स्टाइप्यूल होंगे ना वो अपने किनारों के अलोंग जुड़ेंगे और एक हालो ट्यूब बना देंगे, ठीक है। मतलब बड़े स्टाइप्यूल अपने किनारों से जुड़ के एक खाली ट्यूब बना देंगे जिसे ऑर्किया कहेंगे। ऑर्किया स्टेम को सराउंड करेगी नोड से कुछ हाइट तक, इंटरनोड की, और इसकी एग्जांपल में पोलीगोनम आ जाता है, ठीक है। और क्या उसे सराउंड करेगी नोड से कुछ हाइट तक, और इसकी एग्जांपल में पोलीगोनम आ जाता है, नोड से लेकर कुछ हाइट तक और क्या सराउंड करेगी। तो इस सारे में हमने क्या देखा, और केट के केस में बड़े स्टाइपल किनारे के अलॉन्ग मिलके खालो ट्यूब बनाएंगे जिसे और क्या कहेंगे, जो कि उसे सराउंड करेगी नोड से लेके कुछ हाइट तक, और इसकी एग्जांपल में पोलीगोनम आता है। उसके बाद है टेंड्रिलर स्टाइप्यूल। इस केस में क्या होगा कि वो जो स्टाइप्यूल होंगे वो टेंड्रल बनाएंगी, और इसकी एग्जांपल है स्माइलेक्स। इसमें स्टाइप्यूल क्या बनाएगी, टेंड्रल बनाएगी, और इसकी एग्जांपल है स्माइलेक्स। उसके बाद नेक्स्ट है स्पाइनोस स्टाइप्यूल। स्पाइनोस स्टाइप्यूल क्या होते हैं, इसमें जो stipules होंगी ना वो स्पाइंस बना देंगी, ठीक है। स्पाइनोस स्टाइप्यूल में स्पाइनोस स्टाइप्यूल में स्टाइप्यूल स्पाइन बना देंगी, ठीक है। और इस तरह इसकी एग्जांपल में एशिया की करा जाता है और जिस फाइबस जिस फाइस जिसफस जब्बा बेरी, जिसफस जब्बा बेरी आ जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है phyllotaxis. स्टेम के ऊपर पत्तों की जो तरतीब होती है ना उसे phyllotaxis कहते हैं। मतलब एक तना है ना, आप तने के ऊपर पत्तों की एक तरतीब होगी जिसे हम phyllotaxis कहेंगे। और जो phyllotaxis है ये ओवर क्राउडिंग को कम करती है, मतलब इससे एक पत्ते तरतीब में आ गए तो ओवर क्राउडिंग नहीं होगी। तो एक तरतीब में आने से फिर मैक्सिमम सनलाइट भी पत्ते लेंगे। और इसकी दो मेन टाइप्स हैं, स्पाइरल और दूसरी है साइक्लिक। स्पाइरल में क्या होगा, ये वो phyllotaxis होती है जिसमें एक leaf एक नोड पर पैदा होगा, ठीक है। जब एक leaf एक नोड पर पैदा होता है तो वो spiral phyllotaxis है। इसमें leaves अल्टरनेट होंगे और इसकी एग्जांपल है सनफ्लावर और मस्टर्ड। साइक्लिक क्या है, ये वो है जिसमें तो साइक्लिक क्या है जिसमें दो या दो से ज़्यादा leaves एक नोड पर मौजूद होंगे, वो साइक्लिक होगी। और इसकी दो फॉर्म्स हैं, अपोजिट और वर्ल्ड, ठीक है। जिसमें दो या दो से ज़्यादा leaves एक नोड पर मौजूद होंगे वो साइक्लिक होंगे। और इसकी क्या एग्जाम है, अपोजिट और वर्ल्ड। अपोजिट में क्या होगा कि इस केस में दो leaves जो हैं एक नोड से अराइज होंगे और वो एक दूसरे के अपोजिट होंगे। दो leaves एक नोड से आ रहे हैं और दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। और दो फॉर्म्स हैं अपोजिट cyclic phyllotaxis की, अपोजिट और सुपरपोज्ड और अपोजिट और डेकोजिट, ठीक है। अपोजिट और सुपरपोज्ड पहले देख लेते हैं। इसमें जो अपोजिट leaves होंगे मुख्तलिफ नोड के, ठीक है, इसमें एक दूसरे के पैरेलल होंगे अपोजिट और सुपरपोज्ड में। और अपोजिट और डिकोसेट में क्या होगा कि जो अपोजिट leaves हैं वो चार रोज़ बना लेंगे स्टेम के ऊपर, ठीक है। इसमें अपोजिट leaves चार रोज़ बना लेंगे। इसकी एग्जांपल मिंट, पुदीना, नियाज़बो, ये भी एक पौधा है फेमिलियर सा, इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। उसके बाद वर्ल्ड क्या है कि इस केस में दो से ज़्यादा पत्ते हर नोड पर होंगे, मतलब हर जो नोड है ना, हर नोड के ऊपर दो से ज़्यादा पत्ते हैं और ये सर्कल में अरेंज होंगे नोड के गिर्द। उसके बाद venation है, जो वेन्स की और वेनलेट्स की arrangement होती है leaf ब्लेड के ऊपर या leaf लैमिना के ऊपर, उसे हम venation कहेंगे, ठीक है। वेन्स या वेनलेट्स की तरतीब leaf ब्लेड या leaf लैमिना पे उसे venation कहेंगे। जो वेन और वेनलेट्स हैं वो वाटर और डिसॉल्व मिनरल को ट्रांसपोर्ट करती हैं पत्ते के मुख्तलिफ हिस्सों में। और इसके अलावा वो जो खुराक तैयार शुदा होती है उसे भी पत्ते से तने की तरफ लेके जाती है। और इसके अलावा लेमिना जो है उसके ऊपर प्रिंसिपल वेन्स भी होंगी और मिडरिब भी होगी। और दो इकसाम है venation की, parallel venation और reticulate venation. पहले है parallel venation. ये वो venation है जिसमें बहुत सी वेन्स इक्वल साइज़ की एक दूसरे के पैरेलल होंगी, ठीक है, बेस से एपेक्स तक या मिडरिब से उसके मार्जिन की तरफ। इसे parallel venation कहेंगे। जो parallel venation है ये मोनोकोट में पाई जाती है, जैसा कि ग्रासेस, और इसकी फिर और ऑनियन में और बनाना में। फिर इसकी दो इकसाम है, पिनेट या फिर यूनिकोस्टेट और दूसरा है पालमेट और मल्टीकोस्टेट। पिनेट या यूनिकोस्टेट और पालमेट या मल्टीकोस्टेट। पिनेट या यूनिकोस्टेट क्या होगा कि इसमें एक ही प्रोमिनेंट वेन होगी, ठीक है, जिससे लेटरल ब्रांचेस निकलेंगी, ये एक दूसरे के पैर जो कि पैरेलल होंगी एक दूसरे की एग्जांपल है बनाना। पालमेट या मल्टीकोटेट में क्या, कोस्टेट में क्या होगा कि प्रिंसिपल वेन इसमें बहुत सारी होंगी, ऊपर वाले में तो सिर्फ एक ही थी ना, इसमें बहुत सारी हैं और वो एक दूसरे के पैरेलल होंगी और वो कन्वर्जेंट भी हो सकती हैं। कन्वर्जेंट मतलब मुख्तलिफ बहुत सारी एक जगह पे मिल जाएं, और डाइवर्जेंट भी हो सकती हैं कि मतलब एक पॉइंट से वो डिफरेंट हिस्सों में फैल जाएं। इसकी एग्जांपल में ग्रासेस आ जाती हैं और राइस आ जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है reticulate venation. ये वो venation है जिसमें स्मॉलर वेन्स मिडरिब से अराइज होंगी और एक नेटवर्क सा बना देंगी, ठीक है। इसमें स्मॉलर वेन्स अराइज होंगी मिडरिब से और एक नेटवर्क सा बना देंगी। और ये पाया जाता है डाइकोट प्लांट में, जैसा कि ग्राम चना जो होता है, इसकी दो इकसाम है, पिनेट या यूनिकोस्टेट, पालमेट या मल्टीकोस्टेट, पहले की तरह, ठीक है। इसमें पिनेट या यूनिकोस्टेट में एक ही मिडरिब है और ये लेटरल ब्रांचेस देगी जो कि मार्जिन की तरफ जाएंगी, पत्ते के किनारे की तरफ, और जो वेन है वो स्मॉलर ब्रांचेस देंगी सारी डायरेक्शंस पे और नेटवर्क बना देंगी। इसके एग्जांपल में मैंगो, आम, ये व अमरूद आ जाता है। पालमेट या मल्टीकोस्टेट में क्या होगा कि leaf की बहुत सी प्रिंसिपल वेन्स हैं इक्वल साइज़ की और ये लेमिना के नीचे वाली साइड उसकी बेस से अराइज होंगी और जो है ये नेटवर्क बना देंगी और ये कन्वर्जेंट भी हो सकती है और डाइवर्जेंट भी हो सकती है, ठीक है, ये वाली। तो अब ये पहले parallel venation का देख लें आप कि इसका मल्टीकोस्टेट बी में दिखाया गया है और जिसमें एक ही मिडरिब है वो यूनिकोस्टेट में दिखाया गया है, ठीक है। और उसके बाद रेटिकुलेट का देख लें, इसका यूनिकोस्टेट, ये इसका यूनिकोस्टेट जो है दिखाया गया है reticulate venation का बी में, ठीक है, और जो मल्टीकोस्टेट है वो सी में दिखाया गया है। तो यूनिकोस्टेट में आप देख लें, और मल्टीकोस्टेट में, अच्छा यूनिकोस्टेट में एक ही है उसकी मिडरिब, लेकिन मल्टीकोस्टेट में जो है इसकी बहुत सी प्रिंसिपल वेन्स हैं। उसके बाद नेक्स्ट है leaf की डिस्क्रिप्टिव टर्म्स, ठीक है। Leaf ड्यूरेशन पहले हम देख लेते हैं।
तो leaf के ड्यूरेशन के लिए कौन कौन सी टर्म्स आती है? कैडाकेशियस, deciduous और परसिस्टेंट। कैडाकेशियस कौन सा होगा? अगर leaf जो है बहुत जल्दी गिर जाए तो वो कैडाकेशियस होगा, इसकी एग्जांपल है ओपंटिया, ठीक है। deciduous क्या होगा? इसमें leaf जो है ग्रोइंग सीजन के एंड पर गिरेगा और इसकी एग्जांपल है मलबरी, मलबरी leaves, शहतूत। परसिस्टेंट क्या है कि इसमें leaves जो हैं एक या एक से ज़्यादा सीज़न तक फंक्शनल रहेंगे, ठीक है, मतलब एक से ज़्यादा सीज़न तक फंक्शनल रहेंगे, एक सीज़न तक वो फंक्शनल रहेंगे तो वो deciduous होंगे, और अगर बहुत जल्दी गिर जाएँ तो कैडाकेशियस होंगे, और अगर बहुत ज़्यादा सीज़न तक वो रहें, leaves रिसाइड करें प्लांट पे, तो वो परसिस्टेंट होगा, और प्लांट जिस पे persistant leaves हों उन्हें एवरग्रीन प्लांट कहते हैं, सदाबहार की टर्म जिनके लिए यूज़ की जाती है। उसके बाद नेक्स्ट है लीफ इंसर्शन, जो अटैचमेंट है leaf की स्टेम के साथ या फिर leaf की जो अटैचमेंट है उसकी ब्रांचेस के साथ, उसे leaf की इंसर्शन कहेंगे, ठीक है। तो leaf की अटैचमेंट स्टेम के साथ या फिर leaf की अटैचमेंट ब्रांचेस के साथ, उसे इंसर्शन कहेंगे। और इसमें क्या आ जाता है? कोलाइन, रेमल और रेडिकल। कोलाइन क्या है? इसमें leaves मेन स्टेम पे पैदा होंगे और इसकी एग्जांपल है सनफ्लावर। रेमल क्या है? इसमें leaves जो है ब्रांचेस पे पैदा होंगे और इसकी एग्जांपल में मैंगो आ जाता है। रेडिकल क्या है? इसमें leaves जो हैं वो अपेयर होंगे रूट से, ठीक है। रेमल में क्या होगा कि इसमें leaves ब्रांचेस पे, कोलाइन में मेन स्टेम पे, रेमल में ब्रांचेस पे, और रेडिकल में क्या होगा कि इसमें leaves जो हैं रूट से आएंगे। और इसकी एग्जांपल में रेडिश आ जाता है, मूली, बीट, चुकंदर। उसके बाद नेक्स्ट है प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ पिट्यूल। पिट्यूल वो डंडी होती है जिसके ज़रिए से पत्ता तने से जुड़ा हुआ होता है। तो पिट्यूलेट क्या होगा? इसमें leaf stalk या पिट्यूल मौजूद होगी। इसकी एग्जांपल है मैंगो का leaf, आम का पत्ता। और सिसाइल क्या होगा? इसमें पिट्यूल मौजूद नहीं होती, जैसा कि पोपी। और सब सिसाइल क्या होगा? इसमें पिट्यूल बहुत छोटी सी होती है, जैसा कि कैलोट्रोपिस, ठीक है, कैलोट्रोपिस आँख। और तो कैलोट्रोपिस में छोटी सी पिट्यूल है, सिसाइल में होती ही नहीं है और पिटुलेट में मौजूद होगी, ठीक है, leaf की डंडी। उसके बाद है विंग्ड। विंग्ड क्या होगा कि इस केस में जो पिट्यूल है ना उसका फ्लैट ब्लेड होगा उसकी दोनों साइड पे, ठीक है। तो इस केस में क्या है कि पिट्यूल का फ्लैट ब्लेड है या लेमिना है पिट्यूल का दोनों साइड पे, और ये विंग लाइक अपीयरेंस उसे दे रहा है। इसके एग्जांपल में सिट्रस खट कट्ठा आ जाता है। और तो फ्लैट ब्लेड है दोनों साइड पे जो उसे विंग लाइक परों की तरह के अपीयरेंस दे रहा है। उसके बाद है पेल्टेट। इस केस में क्या होगा कि पिट्यूल जो है वो इंसर्टेड होगा लेमिना के सेंटर के नज़दीक। पेल्टेट में क्या होगा? पिट्यूल कहाँ इंसर्टेड होगा? लेमिना के सेंटर के नज़दीक। और इसकी एग्जांपल में आ जाता है, आ, आ, ये छुपा पड़ा है, और इसकी एग्जांपल में जो है लोटस आ जाता है, कंवल का फूल जो होता है। उसके बाद नेक्स्ट है लीफ बेसिस की फॉर्म्स। तो इसकी फॉर्म्स हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।